डॉक्टर चरंजीत कौर, किसे वी फसल दा चाड उस वीच किते गे खाद खुराकां दी वर्तों, नदिना दे हमले, कीडे अते बिमारियां दे हमले ते बहुत निरपर करदे है, कंक दी फसल दे वीच जे असी नदिना दी रोक थाम ना करिये, ता चाड काफी हद तक काट ज जन्ड़ ने जे असी नदिना, जा敢क दी फसल दा चाड चाड काफी हद तक काट जन्दा है, इसलिए ऑसन दीन नुँ आसी तिन वखरी यां हालताः दृट रोक थाम कर सकते हम, जान दा बिजाई समय, ते जां फिर पहले पाणी तो पहले, जा. फिर पहले पाणितों बाद विच बिजाई समय गुली डंडे दी रोक थाम दे लई साड़े कोल इकनावन दी नशक अवकीरा ती डबल्यू जी है इस दी असी 60 ग्राम प्रती एकड मत्रा वर्त के 150 लिट्र पाणि विच कोल के इसनु बिजाई दे दो दिना दे अंदर छिड साथी स्टेज दे विच ही इस दी काफी रोक थाम हो जन दी है ली डंडे दी रोक थाम असी पहले पाणितों पहला वी कुछ नदी नाशक दवाईयां वर्त के कर सकते हां साड़े कोल नदी नाशक लीडर पुजत्तर डबल्यू जी है जिस दी असी 13 ग्राम प्रती एकड द दो तो तो तिन दिन पहलना जो दो साड़े नदीन दी स्टेज दो तो तो तिन पतियां वाली होवे उस समय छिड़का करना चाहिए है लीडर द्वाईय दी वर्तों कित्ती होवे उथे सोणी समय चरी जा मकी नाशक दूसरी गल ते आन विच रखन जोग है कि जिथे असी जिनना खेता विच सोरो नराया छोले जहां होर कोई चड़वी पति वाली फसल अरला के बिजी होवे ता उथे इस दो आईदा छिड़का नहीं करना चाहिए है ज्यादा तिर किसान प्रा पहले पाणी तो बाद नदीन नाशकां दी रोक थाम कर दे हैं जिस तरा की गुली दिन्डे दी रोक थाम दे लिए असी इक नवा नदी नाशक अथे उस दी परदर्शनी लगाई है इस दा नाम है शगन 21 ते मातरा इस दी 200 ग्राम प्रती एकड नूं 500 लिटर पाणी दे विच वर्त के असी फसल ते ती तो पैंती दिना उत्ते छिड़का कर साकदे हैं एह इस दी नाशक नो ते आन वीच रखना चाहिदा है कि इस दी नाशक दी वर्तों उननत PBW 555 किसम उत्ते ना करो अते ना ही इस दी जड़ी वर्तों हैं हलकिया जमिन्ना वीच करनी चाहिदी है कुछ पैलियां दे वीच सक्त जान दीन जिवें के कंडियाली पालक मको रारी रिवारी ते हिरन खुरी दी काफिस मस्या पाई जन्दी है एना सक्त जान दीना दी रोक थाम दे लई एक नवी दवाई लामफिडा 50DF वी ग्राम प्रती एकड नो असी पच्ची तो ती दीन छिक ना दी फसल दिते चिटका करसा अदे है इस तरह करंदनाल एना एजड ज़ेसक्त ना जान दीन ने एना दी पूरी तरह रोक थाम हो जन्दी है गुल्लि डिंडा कावले नदीन अते बाकी चोड़ी पतिवाली ना दीन दी रोक थाम हो जन्दी ए फेर नदीन आश्कां दी वर्तो करन तो बाद जे कोई नदीन खेत दे विच रह जन्द है ता उसनों बीज बनन तो पहला सननों पुट देना चाहिदा है ता जो अगली फसल दे लई अपना बीज खेत दे विच ना बना सके